नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे हिंदी साहित्य में भारतीय मूल्यों की अभिव्यक्ति। तो आइए इस प्रश्न को देखते हैं। देखिए, हिंदी साहित्य का प्रारंभ 1000 ईस्वी के आसपास माना जाता है और मुख्यतः इसे तीन कालों में विभाजित किया जाता है, जैसे आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल। इसी बात को ध्यान में रखकर हम ये प्रश्न करेंगे और ये जानेंगे कि मूल्य क्या है और उसके बाद इन आदिकाल, ये मध्यकाल और आधुनिक काल में किस प्रकार से हिंदी साहित्य के माध्यम से मूल्यों को प्रभावित किया गया या मूल्यों पर प्रभाव पड़ा। तो आइए देखते हैं। देखिए, मूल्य शब्द की अगर बात करें तो ये अंग्रेजी के वैल्यू शब्द का पर्याय है, परंतु इसका अर्थ यहाँ पर कुछ अलग है। वैल्यू से अगर देखें अंग्रेजी में तो क्या है, वाणिज्य शास्त्र से, वाणिज्य शास्त्र की जो टर्म कास्ट है उससे अभिप्राय है वैल्यू का। लेकिन यहाँ पर अगर हम साहित्य में मूल्य की बात करें या समाज में मूल्य की बात करें तो ये जीवन दृष्टि से इसका तात्पर्य या अभिप्राय है। मानव ने जीवन को सुखद बनाने के लिए मूल्यों का निर्धारण किया है। हमारे देश में विभिन्न दार्शनिक विचारधाराओं के कारण जीवन दृष्टि को विशेष महत्व प्रदान किया गया है, परंतु बदलती परिस्थितियों ने न केवल मूल्यों का विघटन किया है, यानी मूल्य खत्म हुए हैं, समाप्त हुए हैं, बल्कि उसका परिवर्तन भी किया। फिर भी हम कह सकते हैं कि मानव के भौतिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक भावों और विचारों की संगति का नाम ही क्या है, मूल्य है। सच्चा मूल्य वही है जो मानव जीवन के विकास में सहायक हो। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संस्कृति, राष्ट्र या समाज के संदर्भ मूल्यों का प्रयोग करते हैं तो हमारा लक्ष्य उन मापदंडों, नियमों अथवा सिद्धांतों से होता है जिन्हें एक संस्कृति, राष्ट्र या समाज स्वीकार कर चुका है और उनका अनुपालन कर रहा है। तो यहाँ पर जब हम मूल्यों की बात करते हैं तो वहाँ पर क्या चीज़ें ध्यान में रखनी होती है, संस्कृति, राष्ट्र और समाज, इन बातों को ध्यान में रखा जाता है। जैसे जैसे समाज में परिवर्तन आता है वैसे वैसे साहित्य में भी परिवर्तन आता है। तो इसी आधार पर मूल्य में भी तो परिवर्तन आएगा। और प्राचीन साहित्य से लेकर अगर हम हिंदी साहित्य की बात करें तो वर्तमान या आधुनिक युग तक आते आते मूल्यों में काफ़ी परिवर्तन आया भी है और काफ़ी विस्तार भी हुआ है। कुछ नए मूल्य बने तो कुछ पुराने मूल्य खत्म भी हो गए या उनका पतन भी हो गया। तो हिंदी साहित्य के विभिन्न कालों के आधार पर अगर हम इन मूल्यों की बात करें तो इसको इस प्रकार से हम विभाजित करके देख सकते हैं। तो इसके हिंदी साहित्य के मूल्यों का अगर विभाजन हम करें तो यहाँ पर हम इन्हें पांच भागों में विभाजित कर सकते हैं। सबसे पहले लेते हैं सामाजिक मूल्य। देखिए, समाज का निर्माण किससे होता है? मनुष्यों से होता है। मानव है तो समाज है।
व्यक्ति का संपूर्ण विकास समाज पर ही निर्भर है और उसी के द्वारा संभव है। समाज के द्वारा जो निर्धारित नियम और मर्यादा है, वो व्यक्ति को पालन उसका करना पड़ता है ताकि समाज में एक निश्चित अनुशासन बना रहे। तो यहाँ पर सामाजिक मूल्यों को हम दो भागों में बांट सकते हैं। कौन कौन से हैं? एक तो है व्यक्तिक मूल्य व्यक्तिक मूल्य और दूसरा क्या है? सामाजिक। सामाजिक यानी एक व्यक्ति का मूल्य और क्या है? समाज के समाज के विकास का मूल्य। यानी व्यक्ति का विकास किन मूल्यों के आधार पर हो और समाज समाज का विकास किन मूल्यों के आधार पर हो, ये दो तरीके से हम इसे जान सकते हैं। जब व्यक्ति मूल्यों की बात आती है या व्यक्तिक मूल्यों की हम बात करें तो वहाँ पर मानव की सोच कैसी है, उसका चिंतन कैसा है, उसकी कार्य प्रणाली कैसी है, इन सब बातों पर एक विशेष नियंत्रण और निर्देशन अगर देखा जाए तो वो क्या है, व्यक्तिक मूल्य है। और व्यक्तिक मूल्य ही व्यक्ति के विकास, उसकी सुरक्षा, उसकी स्वतंत्रता या उसके प्रेम भाव को प्रभावित करते हैं। ये मूल्य मानव जीवन में ही पनपते हैं, परंतु व्यक्तिक मूल्य समाज सापेक्ष हो या समाज के अनुकूल हो, ये निर्भर करता है कि सामाजिक मूल्य क्या है या सामाजिक मूल्यों का विकास कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर जो सामाजिक मूल्य हैं ये किस पर निर्भर करते हैं? व्यक्तिक मूल्यों पर निर्भर करते हैं। यहाँ धर्मवीर भारती की परिभाषा अगर आप करना चाहें तो यहाँ कर सकते हैं कि मानवीय मूल्य अंततोगत्वा मनुष्य के जीवन में ही पनपते हैं और विकास व्यक्ति के समूह या समाज की ओर होता है। इस प्रकार से मूल्य व्यक्ति के न हो, न रहकर वो किसके बन जाते हैं? समाज के बन जाते हैं। यहाँ पर हिंदी साहित्य की अगर बात करें तो सबसे पहले हम बात किसकी करेंगे? आदिकालीन मूल्यों की। आदिकालीन साहित्य के द्वारा जो मूल्य हैं उनकी हम बात करेंगे। देखिए, आदिकाल में धार्मिक विविधता थी, इसके कारण जनजीवन, नर नारी, इन सब में भी अलग-अलग मानव जो मान्यताएं हैं वो बदलती हुई मान्यताओं की अभिव्यक्ति यहाँ पर की गई है। इस समय में एक और तो पारंपरिक मूल्यों की रक्षा की प्रवृत्ति दिखाई देती है, यानी विशेषता दिखाई देती है, और दूसरी यानी एक और तो ये किसकी बात करते हैं? परंपरा की बात करते हैं, और दूसरी ओर ये नवीनता की यानी नवीन जीवन दृष्टिकोण की बात करते हैं, यानी नवीन मूल्यों के स्थापना के प्रयास जारी दिखाई देते हैं यहाँ पर, किसमें? आदिकाल में। उसके बाद बात करें हैं भक्ति काल की। भक्ति काल में जो भाव है वो किसका भाव है? दया का भाव, करुणा का भाव, सौहार्द का, प्रेम का, सद्भाव का। इसके साथ साथ इस समय जो दलित वर्ग थे उसके विकास की बातें भी शुरू हो गई थी, यानी उसके उत्थान के लिए भी प्रयास शुरू हो गए थे, और यहाँ पर नारी को भी महत्व दिया जाने लगा था।
ये वो मूल्य हैं जो सामाजिक मूल्यों में विशेष रूप से शामिल किए गए थे। भक्ति काल के बाद का समय काल आता है रीति काल में। रीति काल में अगर हम देखें तो इसमें सामाजिक मूल्यों को पूर्णतः अस्वीकृत कर दिया गया था। क्यों कर दिया गया था? क्योंकि ये सामंती युग था, सामंतों का समय था ये। सामंती युग होने के कारण यहाँ पर सामंतों की अगर कहें तो सामंतों के ही नियम चलते थे और उन्हीं को सभी का पालन, सभी को पालन करना पड़ता था। इसी सामंती युग के कारण रीतिकालीन जो काव्य है या जो लोग हैं वो विलासी प्रवृत्ति के दिखाई देते हैं। उसके बाद रीति काल के बाद अगर हम बात करते हैं किसकी, आधुनिक काल की। आधुनिक काल, देखिए आधुनिक काल में अगर सामाजिक मूल्यों की बात करें तो इस काल में पारिवारिक सद्भाव, क्षमाशील, परोपकार, सहयोग, मानवतावादी सहानुभूति, नारी के प्रति सम्मान का भाव, इन मूल्यों की प्रधानता देखी जा सकती है। और यहाँ पर आप इस तरह से भी बता सकते हैं कि जैसे भक्ति काल की जो रचना है रामचरितमानस, उसे तो सामाजिक मूल्यों का महासागर भी कहा जा सकता है या कहा जाता है। आज के समय में जो मूल्य हैं वो न के बराबर रह गए हैं, यानी वर्तमान समय में। आधुनिक काल में जो शुरुआती दौर है वहाँ पर ये सब चीज़ें हम देख पा रहे हैं, क्षमाशीलता का भाव है, परोपकार का भाव है। लेकिन अब वर्तमान समय की अगर बात करें तो यहाँ पर स्वार्थ का भाव ज़्यादा है, आत्म केंद्रित का भाव ज़्यादा है, अपने सिर्फ अपने बारे में सोचना, इसी के कारण अहंकार का भाव आ गया है, कुंठा का भाव आ गया है और समाज की मर्यादा भंग हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि परिवार टूट रहे हैं। इसी पारिवारिक विघटन के कारण सामाजिक मर्यादा भी भंग हो रही है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर सामाजिक मूल्य जो है वो टूट कर बिखर रहे हैं। तो अगर हम सामाजिक मूल्यों की आधुनिक काल में बात करें तो अगर हम देखें तो जैसे हम अपने आसपास भी देखते हैं कि बूढ़े माता पिता की सेवा नहीं की जा रही, जो एक अकेला बेटा है वो भी उनको आश्रम में भेज देता है, घर में अगर पत्नी है तो उसके साथ तलाक जैसे हालात बन जाते हैं, अगर घर में छोटे बच्चे हैं वो इन सब चीज़ों से प्रभावित होकर अकेलेपन का शिकार होते हैं। तो वर्तमान में अगर देखें तो स्थिति अच्छी नहीं है किसकी, सामाजिक मूल्यों की। और ये सब हमारे साहित्यकारों ने समय अनुसार, चाहे आदिकाल के साहित्यकारों की बात करें, भक्ति काल के साहित्यकारों की बात करें, रीति काल की या आधुनिक काल के साहित्यकारों की अगर बात करें तो इन्होंने अपने लेखन में, अपने काव्य में या इनकी जो भी काव्य विधा रही है उनमें इन्होंने इसे बखूबी दिखाने का प्रयास किया है। दूसरा जो हमारा पॉइंट है वो है राजनीतिक तथा राष्ट्रीय मूल्य। देखिए प्राचीन काल से ही हिंदी साहित्य में राजनीति और राष्ट्रीय मूल्यों का एक विशेष स्थान रहा है। सबसे पहले अगर आदि काल को देखें तो आदि काल में हम देखते हैं कि जो पृथ्वीराज रासो रचना है वो तत्कालीन राजनीति और राष्ट्रीयता पर आधारित है।
उसके बाद रीति काल में राजनीति तथा राष्ट्र से संबंधित मूल्यों की कोई विशेष चर्चा नहीं हुई, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया वहाँ पर सामंतवाद है। छोटे छोटे जो सामंती व्यवस्था है वो छोटे छोटे इलाकों में है, सब अपने अपने विलास या भोग में मस्त हैं, व्यस्त हैं और यहाँ पर राजनीति की या राष्ट्रीय भाव की अभिव्यक्ति नहीं हुई। यहाँ पर जो भी काव्य लिखा गया या जो लेख लिखे गए, जो भी रचनाएँ की गई, वो किसके लिए की? अपनी राजाओं की प्रसन्नता के लिए की गई। उसके बाद आधुनिक काल में अगर हम देखें तो स्वतंत्रता संग्राम के बाद साहित्यकारों ने जनमानस के मन में देशभक्ति का भाव, राष्ट्रीयता की भावना, भाईचारे का भाव या स्वतंत्रता की उद्भावना पर चर्चा की। इसके साथ साथ इन साहित्यकारों ने नेताओं, राजनीति या राष्ट्रीय मूल्य के प्रति लोगों को सक्रियता का भाव दिया। जब हम आज़ाद हुए, स्वाधीनता के बाद की अगर बात करें तो राजनीतिक और राष्ट्रीय मूल्यों का धीरे धीरे पतन होने लगा। क्यों होने लगा? क्योंकि जो लोग थे उनमें देश की व्यवस्था के प्रति मोहभंग हो गया था, क्योंकि जैसी जो व्यवस्था उनको चाहिए थी, लोकतंत्र की स्थापना उनको चाहिए थी, वैसा विकास नहीं हुआ। तो इस समय में अगर हम देखें तो वैज्ञानिक प्रगति के कारण भी जो मानव है वो रूढ़ी और जड़वादी जो परंपराएँ थी उनका त्याग करने लगा। देश में लोकतंत्र की स्थापना तो हुई, लेकिन न तो सच्चा देश स्वतंत्र हो पाया, ना ही देश में समाजवाद आ पाया और ना ही ऐसी खुशहाली जैसा कि लोगों ने सोचा था। लोग ये समझने लगे थे कि जो राजनेता है वो देश के विकास का वादा तो करते हैं, लेकिन वो वादे थोड़े समय के बाद में हवा में बिखर जाते हैं या वो वादे उन्हें बर्बादी की ओर लेकर जा रहे हैं। सामान्य जनता का वहाँ पर कुछ भी उद्धार नहीं हो रहा या उनकी भलाई के लिए कोई भी काम नहीं किया जा रहा। साहित्यकारों ने इन्हीं सभी परिस्थितियों को, सांप्रदायिकता के कारण जो झगड़े हो रहे हैं, जो राजनीति में भ्रष्टाचार है, भाई भतीजावाद है या जो स्वार्थपरता आ गई है, इसी स्वार्थपरता को भी इन्होंने अपने साहित्य में स्थान दिया है। आधुनिक कालीन अगर साहित्यकारों को देखें तो उन्होंने अपनी रचनाओं में इस पतन को, जो राजनीतिक और राष्ट्रीय मूल्यों का पतन हो रहा है, उस पर करारे व्यंग्य किए हैं, जो उस समय की परिस्थितियाँ हैं। जैसा कि मैंने अभी बताया, चाहे भ्रष्टाचारवाद है, चाहे वोट की राजनीति है, चाहे अवसरवादिता है। तो यहाँ पर इनका लक्ष्य क्या था? शासन व्यवस्था और राजनीति में सुधार करना, यानी सुधार का भाव इनके लेखन में था। इस सुधार के भाव के कारण ही इन्होंने इन सभी परिस्थितियों पर व्यंग्यात्मक लेखन भी किया। प्रमुख लेखकों के जो आधुनिक काल के उनका नाम दे सकते हैं, शरद जोशी है, हरिशंकर परसाई है, बाल मुकुंद गुप्त है जो बहुत ही प्रसिद्ध रचनाकार है। इस तरह की परिस्थितियों को दिखाने में नलिन नलिन विलोचन शर्मा है, राही मासूम रजा है, शिव सागर मिश्र, नरेश मेहता, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का नाम यहाँ पर दे सकते हैं, जिन्होंने राजनीति में व्याप्त जो भ्रष्टाचार है उसको उजागर करने का प्रयास यहाँ पर किया है। उसके बाद आता है आर्थिक मूल्य। देखिए आर्थिक व्यवस्था की अगर बात करें तो संपूर्ण समाज या देश अर्थव्यवस्था पर ही निर्भर करता है। अगर आर्थिक व्यवस्था अच्छी है तो देश की अवस्था भी अच्छी है, वहाँ के लोगों का जीवन भी अच्छे स्तर का होगा। लेकिन अगर अर्थव्यवस्था या आर्थिक मूल्य पूर्ण नहीं है तो देश की स्थिति भी अच्छी नहीं होगी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि आज के भौतिकवादी युग में तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है। किसी भी देश की अर्थव्यवस्था उसके व्यक्तित्व या उस, उसकी जो जड़ें हैं वो मजबूत करने में अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। प्राचीन काल से जो मानव है वो आर्थिक साधनों के प्रति सजग रहा है और यही परंपरा हमेशा से चली आ रही है। यानी अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाया जाए या अपने जीवन के अगर स्तर को सुधारना है तो हमें देश की आर्थिक व्यवस्था को मजबूत बनाना पड़ेगा। आधुनिक युग की अगर बात करें तो हमारे जीवन में अगर देखें तो इस व्यवस्था की अत्यधिक अनिवार्यता या आवश्यकता है। आर्थिक मूल्यों तथा समाज कल्याण मूल्यों में भारी अंतर देखा जा सकता है। हिंदी साहित्य में नहीं बल्कि भारतीय समाज में भी समाज कल्याण के लिए आर्थिक मूल्यों का पर्याप्त विवेचन या वर्णन हुआ है। विशेषकर जो प्रगतिवाद की अगर बात करें, प्रगतिवादी जो काव्य है प्रगतिवादियों का, इन प्रगतिवादियों के काव्य में या लेखन ने इस बात पर विशेष बल दिया है। तो वास्तविक आर्थिक मूल्य क्या है ये निर्धारित करता है कि हमारे समाज की अवस्था क्या है। तो वास्तविक आर्थिक मूल्य वही है जिनसे हमारे समाज का कल्याण संभव है। इसीलिए समाज के नेताओं को आर्थिक विषमता दूर करने का भरपूर प्रयास करना चाहिए। तो इस बात को प्रगतिवादियों, प्रगतिवादी जो लेखक हुए हैं या प्रयोगवादी जो लेखक हुए हैं या साम्यवादी जो लेखक हुए हैं, उन्होंने इस बात को बहुत ही महत्व दिया है। इसमें सुमित्रा नंदन पंत का नाम आ सकता है, निराला जी हैं, मुक्तिबोध हैं, नागार्जुन हैं। ये ऐसे लेखक हैं जिन्होंने अपने साहित्य में उन लोगों का चित्रण किया है जो अर्थव्यवस्था से नीचे के स्तर में अपना जीवन जी रहे हैं, उन पूंजीपतियों का चित्रण किया है जिनके लिए धन की कोई कमी नहीं है और इतना अच्छा वो जीवन जी रहे हैं, लेकिन उसकी वजह से जो गरीब या आर्थिक स्तर से निम्न जीवन जीने वाले लोग हैं उनका जीवन किन कष्टों में बीत रहा है उसकी भी अभिव्यक्ति इन्होंने काव्य में की है। तो प्रत्येक साहित्यकार का ये कर्तव्य है कि वो समाज को सही रास्ते पर लाने का प्रयास करे और उसे प्रेरणा दे कि समाज कल्याण की दृष्टि से अर्थ का अर्जन करे, यानी अर्थ को किस लिए, आर्थिक स्तर को किस लिए ऊपर उठाना है, ताकि समाज का कल्याण हो। केवल अपनी पूंजी या संपत्ति बनाने के लिए नहीं, बल्कि सामाजिक कल्याण के लिए अर्थव्यवस्था का सुचारू रूप से चलना अत्यंत आवश्यक है। उसके बाद आता है धार्मिक तथा नैतिक मूल्य। देखिए, धर्म की अगर बात करें तो धर्म मानव जीवन में महत्वपूर्ण स्थान रखता है और धर्म का अर्थ क्या है? सत्य या प्रामाणिकता का पालन करना, यानी सत्य के मार्ग पर चलना। धर्म सूक्ष्म है, नित्य व्यापक व्यापक है और सर्वत्र विद्यमान है, अगर हम माने तो। और ये संपूर्ण मानव जाति का कल्याण ही चाहता है। जो भी धर्म है वो संपूर्ण मानव जाति के कल्याण का ही भाव रखता है। अगर मानव के जीवन में धर्म नहीं है तो वहाँ पर अगर देखें तो उसके विचार समाज के प्रति भी हो सकता है उदार ना हो। तो प्रत्येक आचार्य है, ज्ञानी है या ऋषि मुनि है, सभी ने ये अनुभव किया है कि समाज के लिए धार्मिक दृष्टिकोण होना अत्यंत आवश्यक है। और हमारे हिंदी साहित्य में आदिकाल में देखें तो अनेक संप्रदाय प्रचलित थे, जिसमें जिन्होंने धार्मिक मूल्यों की पर्याप्त चर्चा की है, जैसे सिद्ध साहित्य है, नाथ साहित्य है, जैन साहित्य है, या यहाँ पर अगर हम बात करें उसके बाद भक्ति काल की तो निर्गुण और सगुण की बात की जा सकती है, ज्ञान मार्गी की बात की जा सकती है, प्रेम मार्गी या सूफी काव्य धारा की बात की जा सकती है। तो ये वो समय काल है जब धार्मिक मूल्य मानवीय एकता, सदाचार और आपसी प्रेम पर बल दे रहे थे, क्योंकि इस समय का जो समाज था वो समाज ऐसी रूढ़िवादिता से ग्रस्त था जहाँ पर धर्म में छुआछात या आडंबर जैसी चीज़ें शामिल हो गई थी। तो इसीलिए भक्ति काल में चाहे कबीर है, सूर है, तुलसी है, जायसी हैं, इन्होंने इस धार्मिक कड़वाहट को भुलाकर हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया और समाज में कल्याण की भावना को विकसित करने का प्रयास किया। इसीलिए भक्ति काल को स्वर्णयुग कहा जा सकता है हिंदी साहित्य का। तो यहाँ पर सबसे पहले धार्मिक में हमने आदिकाल से इसको शुरू किया। आदिकाल में कौन-कौन से, जैसे सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य और जैन साहित्य। उसके बाद अगर भक्ति काल की बात करें तो भक्ति काल में जैसे मैंने आपको बताया सगुण निर्गुण है, या इसके साथ साथ अगर हम देखें प्रेम मार्गी या ज्ञान मार्गी हैं, इन सभी विचारधाराओं धाराओं ने समाज में परिवर्तन लाने का काम किया। रीतिकाल में धार्मिक मूल्यों का पतन हुआ। जो रीतिकाल का समय है यहाँ पर धार्मिक और नैतिक दोनों ही मूल्यों का पतन हुआ। आदिकाल और भक्ति काल का समय वो है जहाँ धर्म और नैतिकता की बात लेखन में भी आई और समाज में भी व्याप्त थी, लेकिन रीतिकाल में ये ना के बराबर दिखाई देती है, या यूँ कहें कि ऐसे लगता है कि कवि इसे भूल ही गए हैं। उसके बाद क्योंकि कवियों का काम रीतिकाल में क्या था, भोग विलास से प्रधान जो काव्य है उसकी रचना करना। उसके बाद अगर हम बात करें आधुनिक काल की, आधुनिक काल में धार्मिक और नैतिक मूल्यों को दोबारा से जीवित करने का प्रयास किया गया और किस दृष्टि को ध्यान में रखकर, राष्ट्रीय एकता को ध्यान में रखकर।
हिंदू और मुस्लिम के जो भेदभाव है उनको दूर करने का प्रयास यहाँ पर विशेष रूप से किया गया। और आधुनिक युग में नैतिक मूल्यों की अगर बात करें तो नैतिक मूल्यों पर भी विशेष ध्यान यहाँ पर दिया गया। कोशिश ये रही कि समाज में ऐसा कोई काम ना हो, हो जो अनैतिक हो। यहाँ तक कि शादी ब्याह की अगर हम बात करें तो उस पर भी असत्य बोलना, भ्रष्टाचार तरीकों को अपनाना, चोरी करना, माना कि समाज में ये बहुत व्याप्त हैं, लेकिन लेखकों ने समय समय पर इस ओर विशेष ध्यान दिया है। ऐसे साहित्यकारों की अगर हम बात करें तो उनमें श्री रामचंद्र शुक्ल हैं, बलदेव बख्शी हैं, कृष्ण पाल शर्मा है, यशपाल का नाम आप ले सकते हैं। ये वो साहित्यकार हैं जिन्होंने जिन्होंने नैतिक मूल्यों को पुरानी रूढ़ियाँ कहकर नकारा भी है। तो इसके साथ साथ कुछ ऐसे साहित्यकार भी हैं जिनमें कृष्णा सोबती हैं, सुरेंद्र वर्मा, मनु भंडारी, रविंद्र कालिया, ये वो असंख्य साहित्यकार है जो शादी से पूर्व यौन संबंधों को पेट की भूख मिटाने के समान मानते हैं। इसका परिणाम क्या हुआ कि धार्मिक और नैतिक मूल्यों का स्तर धीरे धीरे आधुनिक काल में भी गिरने लगा। तो आधुनिक काल में अगर हम देखें तो विकास के लिए भी प्रयास हुआ और पतन भी इस समय में देखा जा सकता है। दोनों ही बातें हैं, उत्थान भी है धार्मिक और नैतिक मूल्यों का और पतन भी यहाँ पर देखा जा सकता है। उसके बाद अगर अन्य भारतीय मूल्यों की बात करें तो इसमें कौन कौन से शामिल हैं, जैसे हिंदी साहित्य में दार्शनिक विचारधारा, आध्यात्मिक विचारधारा या आध्यात्मिक मूल्य, सांस्कृतिक मूल्य भी इसमें चित्रित किए गए हैं। इसी संदर्भ में अगर हम बात करें रामायण की, महाभारत की, रामचरित मानस की, हम इस दृष्टि से देख सकते हैं। साकेत है, ये असंख्य रचनाओं के उदाहरण दिए जा सकते हैं। कोई भी राष्ट्र इन्हीं मूल्यों के आधार पर समाज बनाता है। जो हमने रामायण से सीखा, जो हमने साकेत से, अंधा युग से जो हमने शिक्षा ली, तो इनको देखकर। लेकिन अगर वर्तमान समय में देखें तो भौतिकवादी दृष्टिकोण के कारण आज भारतीय मूल्यों की अवहेलना हो रही है। आवश्यकता किस बात की है? इन मूल्यों पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि इन्हीं मूल्यों के आधार पर ही समाज को पुनः सही मार्गदर्शन किया जा सकता है या सही रास्ते पर लाया जा सकता है। हिंदी साहित्य में अगर भारतीय मूल्यों को देखें तो समाज कल्याण के लिए अत्यंत आवश्यक है। जो वर्तमान भौतिक चकाचौंध है, इसके कारण आज के मूल्यों की जो अवधारणा है या मूल्यों के प्रति जो लोगों की विचार है वो बदल रहे हैं। यही कारण है कि हमारे समाज का पतन हो रहा है। लेकिन जो लेखक या साहित्यकार है उनका ये कर्तव्य है कि वर्तमान समय में इस अंधाधुंध दौड़ से हटाकर लोगों का ध्यान सामाजिक, राष्ट्रीय, मानवीय और आत्मीय मूल्यों की ओर लगाया जाए। क्योंकि वर्तमान समय में अगर हम देखें तो जैसे ऐसे अनेक हमारे पास संसाधन हैं, जैसे समाचार पत्र, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तथा जो राजनीति है, यहाँ पर ये सब भ्रष्टाचार की तरफ जा रहे हैं। चाहे वो समाचार को देख लो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को देख लो, राजनीतिज्ञ को देख लो, या जो कर्मचारी वर्ग है, वो इन सब मूल्यों को ताक पर रखकर केवल और केवल अपने स्वार्थ को पूर्ण कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर साहित्यकारों का कर्तव्य क्या है कि अपने कर्तव्य का पालन करते हुए समाज को सही दिशा प्रदान करें ताकि समाज और राष्ट्र की रक्षा की जा सके। तो आपको इन्हीं बिंदुओं के आधार पर इस प्रश्न को पूरा करना है कि हिंदी साहित्य के क्या-क्या मूल्य हैं। मैंने आपको बताया कि काल वही रहेंगे, आदि काल की बात हम करेंगे, इसके बाद रीति काल की बात हम बताएंगे, भक्ति काल के बारे में हम बताएंगे और आधुनिक काल, यहाँ पर आधुनिक काल के जो साहित्यकार हैं या उनके जो विचार हैं वो भी शामिल करेंगे। तो पहले नंबर पर कौन सा काल आएगा? आदि काल आएगा। दूसरे नंबर पर कौन सा? भक्ति काल, तीसरे पर रीति काल और चौथे पर आधुनिक काल का आगमन हुआ है। और इसी क्रम से आपको इसका वर्णन करना है। तो उम्मीद करती हूँ कि प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।